क्या आपने कभी ऐसा सोचा कि जब आप दोस्तों के साथ बातचीत करते हो, मस्ती करते हो तो समय जल्दी बीत जाता है, लेकिन जब आप उदास बैठते हो तो उस वक्त समय बिल्कुल धीरे से बीतता है? क्या आपने कभी ये सोचा कि ज़्यादातर लिफ्ट में कांच के दरवाजे क्यों होते हैं? क्या आपने कभी ये सोचा कि समय का सबसे छोटी मात्रा यानी मिली माइक्रो से भी छोटी मात्रा क्या हो सकती होगी? जी हाँ, इस वीडियो में मैं आपको समय के बारे में कुछ ऐसे अजीबोगरीब बातें बताने वाला हूँ और साथ ही साथ कुछ फैक्ट भी बताने वाला हूँ। प्लीज़ इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। पहले के समय समय का अस्तित्व था ही नहीं। जी हाँ, आइंस्टाइन के द्वारा लिखे गए थ्योरी में बताया गया है कि लगभग 13.7 अबज वर्ष पहले समय का कोई अस्तित्व ही नहीं था। समय का अस्तित्व तारा के हलन चलन के द्वारा पता चला। रिसर्च के मुताबिक ये पता चला था कि अभी से लगभग 14 करोड़ वर्ष पहले एक दिन में कुल 25 घंटे रहा करते थे। मतलब अभी जो एक दिन में कुल 24 घंटे होते हैं वह लगभग 14 करोड़ वर्ष पहले 25 घंटों का रहा करता था, जबकि उस वक्त डायनासोर का समय था और डायनासोर अपना पूरा काम 23 घंटे में करते थे। आप सब तो लिफ्ट में चढ़े होंगे, अगर चढ़े नहीं होंगे तो देखे तो जरूर होंगे, लेकिन हम ये देखते हैं कि ज़्यादातर लिफ्ट में कांच का दरवाज़ा बनाया गया होता है। जो बड़े-बड़े बिल्डिंग होते हैं उनके लिफ्ट बाहर लगे होते हैं और उस लिफ्ट में कांच के दरवाजे बनाए गए होते हैं। इसका भी कोई रीज़न होता है। जी हाँ, अगर व्यक्ति लिफ्ट में बैठे तो उसे समय का महसूस ना हो, लिफ्ट अधिक वजन उठा सके, इसके लिए उसके अंदर गियर्स लगाए गए होते हैं कि वह धीरे-धीरे काम करे और अधिक वजन को उठा सके। लेकिन जब व्यक्ति लिफ्ट में खड़ा हो तो उसे ऐसा महसूस ना हो कि उसका अधिक समय लग रहा है लिफ्ट में खड़े होने से। इसीलिए लिफ्ट का दरवाज़ा कांच का बनाया जाता है कि व्यक्ति बाहर का नज़ारा देखते देखते लिफ्ट द्वारा ऊपर तक पहुंच सके और उसे अधिक समय बीतने जैसा महसूस भी ना हो। आपने इसके बारे में बहुत बार सोचा होगा कि जब हम दोस्तों के साथ मस्ती मजाक करते हैं, एंजॉय करते हैं तो उस वक्त समय बहुत जल्दी से बीत जाता है, यानी एक घंटा भी एक मिनट में बीत गया ऐसा महसूस होता है। लेकिन जब आप उदास बैठे रहते हो तो एक मिनट भी एक घंटा जैसा महसूस होता है। इसका कारण समय नहीं, दरअसल हमारा अनुभव होता है। समय ना कभी जल्दी बीतता है ना कभी देर में बीतता है। ये सब अनुभव हमारे दिमाग के कोशिका में जाकर के जुड़ जाता है। यानी हम जो एक्टिविटी बार बार करते हैं वो एक्टिविटी हमारे दिमाग के कोशिका में जाकर के जुड़ जाता है, यानी हम उस एक्टिविटी से पूरी तरह अनुभवित हो जाते हैं। रिसर्च के मुताबिक ये पता चला था कि जब हम अपना मनपसंद का गाना सुनते हैं तो उस वक्त समय बिल्कुल धीरे धीरे बीतता है, लेकिन जब हम अपना रुचिपूर्वक कार्य करते हैं तो उस वक्त समय बिल्कुल जल्दी बीत जाता है। हम जिस एक्टिविटी पर ज़्यादा ध्यान देते हैं वह एक्टिविटी हमारे दिमाग के साथ जुड़ जाता है, इसलिए कोशिका हमें समय का अनुभव नहीं कराता है। लेकिन जब कोशिका में अनुभव बदलता है तो उस वक्त वो समय का अनुभव कराता है। हकीकत में माना जाए तो पृथ्वी पर बनाया गया समय अंतराल बिल्कुल धीमी है। जी हाँ, पूरे ब्रह्मांड में सबसे धीमी गति से केवल पृथ्वी चल रहा है। पहली बात, पृथ्वी पूरी तरह गोल नहीं है। दूसरी बात, इसका परिभ्रमण कक्षा भी सही नहीं है, इसीलिए पृथ्वी पर दिन और रात बड़े छोटे दिखाई देते हैं। कभी दिन बड़ा दिखाई देता है तो रात छोटी दिखाई देती है, तो कभी रात बड़ा दिखाई देता है दिन छोटी दिखाई देता है। इसका कारण है पृथ्वी का आकार, क्योंकि पृथ्वी का आकार गोल नहीं है। पृथ्वी अपना पूरा परिभ्रमण करने में कुल 24 घंटा लगा देता है। पृथ्वी से कई गुना बड़ा गुरु ग्रह जो अपना परिभ्रमण करने में केवल 12 घंटा ही लगाता है। क्वांटम थ्योरी के मुताबिक समय की सबसे छोटी मात्रा यानी मिली माइक्रो नैनो सी भी छोटी मात्रा को प्लेइंग time कहते हैं, जो आपकी स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है। ये सबसे लास्ट वाला जो एक है वह प्लेइंग time है। प्लेइंग time कभी दिखाई नहीं देता, यह बिल्कुल प्रकाश की गति से चलता है। समय का भी अंत आएगा। जी हाँ, आइंस्टाइन के थ्योरी में बताया गया कि पूरे ब्रह्मांड का अंत आएगा, उस वक्त समय का भी अंत आएगा। और कई सारे भौतिक शास्त्रियों ने भी बताया कि आने वाले चार अबज वर्ष बाद समय का भी अंत आएगा और पूरा ब्रह्मांड का पुनर्जन्म होगा और समय का भी पुनर्जन्म होगा। हम सब जानते हैं कि एक सप्ताह में कुल सात दिन होता है, लेकिन लेकिन बात यह है कि रसिया का सोवियत संघ सन उन्नीस सौ उनतीस से 1931 के बीच में एक सप्ताह में केवल छः दिन को रखा था, यानी एक सप्ताह में केवल छः दिन ही समाविष्ट थे। इस नियम में कई खामियां भी आई और इसके कारण यह नियम निष्फल हो गया और सन 1940 में फिर से एक सप्ताह में कुल सात दिन को समाविष्ट कर दिया गया। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करना और मेरे चैनल को Subscribe करना, साथ ही साथ बाजू में रहे बेल आइकन को दबाना मत भूलना, जिससे मैं नया वीडियो अपलोड करूँ तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले।